चलिए हम लोग बात करते हैं झारखंड सामान्य ज्ञान के बारे में। तो ये आपका दिख रहा होगा, मैप्स दिख रहा है आपको, इसमें आपका झारखंड यहाँ पड़ता है। लेकिन हम लोग मैप्स में अच्छे से, भारत के मैप्स में इसकी स्थिति देखते हैं पहले। ये हमारा प्यारा भारत का नक्शा है, इसमें आपका झारखंड आपको दिख रहा होगा। चलते हम लोग झारखंड की तरफ। ये है आपका झारखंड, ठीक है। तो इसकी सीमा आप देख रहे हैं कि उड़ीसा से भी लगती है, छत्तीसगढ़ से भी लगती है, और इसकी सीमा आपकी यहाँ उत्तर प्रदेश से भी लगती है, यहाँ ऊपर पटना से, और इसके बाद ये पश्चिम बंगाल है आपका। उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, पटना मतलब बिहार, और उसके बाद पश्चिम बंगाल, इसकी सीमा इनसे लगती है। क्योंकि आपसे पूछ सकता है बिहार, झारखंड PCS किसी भी एग्जाम में कि कितने राज्यों से लगती है, तो आपको बता देना है उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार। बिहार से तो आप लोग जानते हैं क्योंकि बिहार से ही तो अलग होकर बना है आपका झारखंड राज्य। इसकी राजधानी की बात करें तो रांची है इसकी राजधानी। याद रखिए हम सभी ये आंकड़े 2011 की जनगणना के अनुसार बात कर रहा हूँ। 28वें राज्य के रूप में इसकी तिथि, आने की तिथि ये 15 नवंबर सन 2000 में बना, 28वें राज्य के रूप में बना था ये, ठीक है। फिर आपने देखा है 29वें राज्य के रूप में आपका तेलंगाना बना। उसके बाद आपने देखा है 2019 में आपके जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, एक लद्दाख, दूसरा जम्मू कश्मीर। तो अब आपके 28 राज्य बचे हुए हैं। हम 2020 में बात कर रहा हूँ, जून 2020 में, तो आपके कुल अभी 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। और ये राज्य बदलते रहते हैं, इसलिए करंट से आप लोग जुड़े रहिए। इसके महत्व की बात करें तो अनुसूचित जनजाति, आदिवासी बहुल राज्य है। खनिज संपदा का विपुल भंडार भी है, अनेकानेक खनिजों का एकाधिकार भी है झारखंड का। एक उद्योग श्रृंखला वाला राज्य झारखंड। नामकरण की बात करें तो आदिवासी सभ्यता, पठारी क्षेत्र और झाड़ों की बहुलता के कारण इसका नाम झारखंड रख दिया गया। अगर भौगोलिक स्थिति की हम लोग बात करें तो इसकी भौगोलिक स्थिति है आपकी 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकंड उत्तरी अक्षांश से 25 डिग्री 19 मिनट 15 सेकंड उत्तरी अक्षांश तक। देशांतरीय विस्तार की बात करें 23 डिग्री 20 मिनट पचास सेकंड पूर्वी देशांतर से अट्ठासी डिग्री चार मिनट चालीस सेकंड पूर्वी देशांतर तक इसका विस्तार है। इसे आप किसी भी तरह से याद रख सकते हैं। अगर हम लोग राज्य के विस्तार की बात करें तो लंबाई उत्तर से दक्षिण तक इसकी 380 किलोमीटर है और अगर पूर्व से पश्चिम तक की चौड़ाई की बात करें तो चार सौ तिरसठ है। कितनी? चार सौ तिरसठ। जैसे ए है, ठीक है, इसे मान लीजिए आपका झारखंड, तो यहाँ से आपकी उत्तर से दक्षिण तक की 380 और पूर्व से पश्चिम तक की तीन चार सौ तिरसठ। सीमाओं की बात करें तो राज्य के उत्तर में बिहार इसका, दक्षिण में उड़ीसा, पूर्व पश्चिम में बंगाल और पश्चिम में छत्तीसगढ़, उत्तर में उत्तर प्रदेश। आपको मैप्स में भी हम लोग बता चुका हूँ। प्रमंडल की बात करें तो इसके प्रमंडल चार हैं, पलामू, संथाल परगना, उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर। गठन के समय इसमें अठारह जिले थे और वर्तमान की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो 24 जिले हैं। अनुमंडल 35 हैं। प्रखंडों की संख्या यहाँ 314 है। कितनी? 314 है, ठीक है। उसके बाद आगे है आपका उच्च न्यायालय की बात करें तो झारखंड उच्च न्यायालय है। देश का इक्कीसवां उच्च न्यायालय बना था आपका झारखंड उच्च न्यायालय। अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें हम लोग तो उन्यासी हज़ार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, उन्यासी हज़ार सात सौ सोलह। जनसंख्या की बात करें तो तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस व्यक्ति हैं। इनमें से पुरुष हैं आपके एक लाख एक करोड़ उनहत्तर लाख तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह, महिलाएं हैं एक करोड़ साठ लाख सत्तावन हज़ार आठ सौ उन्नीस। अगर दशकीय वृद्धि की बात करें यानी कि 2001 से लगाकर 2011 तक की वृद्धि की बात करें तो ये आपकी बाईस दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि देखी गई जनसंख्या में। जीरो से छः वर्ष की आयु की वर्ग की जनसंख्या की बात करें तो तिरपन लाख नवासी हज़ार चार सौ पंचानवे है। इसके बाद आपका लिंग अनुपात की बात करें, ये जीरो से छः वर्ष की आयु में लिंग अनुपात की बात की जा रही है, नौ सौ अड़तालीस है। कितना? नौ सौ अड़तालीस। अगर लिंग अनुपात की वैसे बात करें तो नौ सौ उनचास है, प्रति हज़ार पुरुषों पर नौ सौ उनचास महिलाएं हैं। अगर जनसंख्या घनत्व की बात करें तो चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। साक्षरता की बात करें तो छियासठ दशमलव चार प्रतिशत है। इसमें से पुरुष हैं आपके छियाहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत, महिलाएं हैं पचपन दशमलव चार प्रतिशत।
कुल साक्षर व्यक्तियों की बात करें तो एक करोड़ तिरासी लाख अट्ठाईस हज़ार उनहत्तर व्यक्ति साक्षर हैं। इनमें से पुरुष हैं आपकी एक करोड़ आठ लाख बयासी हज़ार पाँच सौ उन्नीस, महिलाएं हैं चौहत्तर लाख पैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचास। अगर राज्य की भाषा की बात करें तो राज्य की भाषा है हिंदी, और अन्य भाषाओं की बात करें तो संथाली हो गई, मुंडारी, हो, उड़िया, बंगला। विधानसभा की बात करें तो यहाँ एक सदात्मक विधानमंडल है, अकेली विधानसभा है, ठीक है। विधानसभा सदस्यों की संख्या बात करें तो एक इक्यासी प्लस एक यानी कि बराबर बयासी, जिनमें से इक्यासी आपके निर्वाचित होते हैं जिन्हें जनता चुनती है। एक सदस्य को एंग्लो इंडियन होता है। कैसा होता है? इसे आपका राज्यपाल चुनता है, मनोनीत किया जाता है। लोकसभा एंग्लो इंडियन समाज से लोकसभा सदस्यों की बात करें तो चौदह संख्या है यहाँ। राज्यसभा सदस्यों की बात करें तो आपकी छः है। इस प्रकार आपकी बयासी, चौदह, चार, छः। राज्यसभा में छः है, लोकसभा में चौदह है और विधानसभा में बयासी है। प्रमुख नगर अगर हम यहाँ के देखें तो इनके प्रमुख नगर हैं आपकी रांची, जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद, पतरा पतरातू, हजारीबाग, गिरिडीह, देव देवघर, दुमका, मधुपुर। राजकीय पशु की बात करें तो हाथी है यहाँ का, राजकीय पक्षी कोयल है, राजकीय वृक्ष साल है, राजकीय पुष्प यहाँ का पलासु है, पलास है। सर्वाधिक ऊंचाई जलप्रपात आपका हुंडरू है, इसकी ऊंचाई चौहत्तर मीटर ऊंची है। सांची की स्वर्ण रेखा नदी पर ये आपका जलप्रपात है। अगर सर्वोच्च शिखर की हम लोग बात की जाए तो पारसनाथ है, इसकी ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पैंसठ यानी कि एक हज़ार तीन सौ पैंसठ मीटर। गिरिडीह पठार पर अवस्थित है आपका पारसनाथ। कृषि की बात करें तो यहाँ मक्का आपका हजारीबाग, रांची, पलामू, संथाल परगना में देखने को मिलेगा। रागी ये हजारीबाग पलामू में, जौ पलामू में, बाजरा हजारीबाग, रांची, सिंहभूम, संथाल परगना में, मिस्ता ये संथाल परगना, रांची, हजारीबाग, सिंहभूम में। आलू की बात करें तो हजारीबाग और रांची में, और तिसी ये पलामू में, ठीक है। उसके बाद अगर विश्वविद्यालयों की बात करें यहाँ की झारखंड की, तो रांची विश्वविद्यालय ये रांची में है, 1960 में इसकी स्थापना की गई। बिरसा कृषि विद्यालय विश्वविद्यालय ये रांची में है, इसकी स्थापना 1981 में की गई। सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय दुमका में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई।
विनोबा भावे विश्वविद्यालय हजारीबाग में है, उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना की गई। बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी विश्वविद्यालय मेसरा रांची में है, इसकी स्थापना 1955 में हुई। Indian school of mines Dhanbad में है, इसकी स्थापना 1926 में की गई, यानी कि बहुत पुराना स्कूल है। अगर हम लोग चिकित्सा महाविद्यालयों की बात करें तो राजेंद्र मेडिकल कॉलेज ये रांची में है, इसकी स्थापना आपकी 1960 में हुई। M G M medical college ये आपका जमशेदपुर में देखने को मिलेगा आपको, इसकी स्थापना 1961 में की गई। पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज ये धनबाद में देखने को मिलेगा, इसकी स्थापना 1971 में की गई। Hospital for mental disease Kanke Ranchi में है ये, रांची में 1918 में इसकी स्थापना की गई। विधि महाविद्यालयों की बात करें तो छोटा नागपुर लॉ कॉलेज रांची में है, उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना। लॉ कॉलेज हजारीबाग में है, इसकी स्थापना 1977 में की गई। अब बात करते हैं प्रशासनिक संरचना की, तो ये प्रमंडल हो गए, इसके बाद ये मंडल हो गए, मुख्यालय हो गए, अनुमंडल हो गए। पलामू ये प्रमंडल है, इसके मंडल की बात करें तो इसमें पलामू है, इसका मुख्यालय डाल्टनगंज, इसमें अनुमंडल आता है डाल्टनगंज, हुसैनाबाद, लातेर और छतरपुर। ये छतरपुर आपका याद रखिए झारखंड वाला है, एक छतरपुर आपका एमपी में जिला है, ठीक है। इसमें पलामू में दूसरा मंडल है आपका गढ़वा, इसकी मुख्यालय गढ़वा है और अनुमंडल गढ़वा नगर उटारी है, उटारी। संथाल परगना, इसमें आपका दुमका, इसका मुख्यालय दुमका, अनुमंडल दुमका सदर जामताड़ा। दूसरा है देवघर, इसका देवघर मुख्यालय, देवघर मधुपुर इसका अनुमंडल है। गोड्डा, इसका मुख्यालय गोड्डा, गोड्डा इसमें अनुमंडल है। साहेबगंज, साहेबगंज इसका मुख्यालय, साहेबगंज और राजमहल इसके अनुमंडल है। पाकुंड, पाकुड़, पाकुन इसका मुख्यालय, पाकुन इसका अनुमंडल है। अगर उत्तरी छोटा नागपुर की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा हजारीबाग, इसका मुख्यालय हजारीबाग, हजारीबाग राम रामगढ़ बरी इसमें अनुमंडल शामिल है। कोडरमा, कोडरमा इसकी रात मुख्यालय कोडरमा है, इसमें अनुमंडल कोडरमा है। चतरा, चतरा, चतरा। धनबाद, धनबाद, धनबाद। बोकारो, बोकारो, चास और बेरमो इसके अनुमंडल। गिरिडीह, गिरिडीह, गिरिडीह। फिर है आपका दक्षिणी छोटा नागपुर, इसमें आपकी रांची आता है, इसका मुख्यालय रांची है। इसमें अनुमंडल देखने को मिलेगा रांची सदर खूंटी। गुमला, गुमला इसका मुख्यालय है, गुमला सिमडेगा इसका मुख्यालय, इसका अनुमंडल है।
लोहरदगा, इसका मुख्यालय लोहरदगा है, इसमें अनुमंडल लो लोहरदगा है। पश्चिमी सिंहभूम, इसका मुख्यालय चाईबासा है, अनुमंडल सिंहभूम सदर सरायकेला चक्रधरपुर। पूर्वी सिंहभूमि मुख्यालय जमशेदपुर, धालभूम और घाटसी इसके अनुमंडल हैं। अब चलते हैं हम लोग पशु पशु चिकित्सालयों की बात कर लेते हैं। बिहार वेटनरी कॉलेज रांची में देखने को मिलेगा। रांची वेटनरी कॉलेज रांची में मिलेगा उन्नीस सौ चौंसठ में। Ranchi college of veterinary science and animal husbandry ये रांची में मिलेगा देखने को। अगर इंजीनियरिंग की बात करें हम लोग इंजीनियरिंग महाविद्यालयों की, तो यहाँ मिलेगा Birsa institute of technology, deemed university का इसे दर्जा मिला हुआ है। यह आपका सेंदरी धनबाद में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये जमशेदपुर में देखने को मिलेगा। फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग ये रांची में देखने को मिलेगा। Birla institute of technology Mesra Ranchi में देखने को मिलेगा। फिर है आपकी कृषि महाविद्यालय वानिकी वानिकी महाविद्यालय, रांची एग्रीकल्चर कॉलेज रांची में स्थापना इसकी उन्नीस सौ पचास में पचपन में की गई। फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री रांची में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय रांची से संबंधित है। कॉलेज ऑफ फॉरेस्ट्री रांची से संबंधित है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय रांची से संबंधित है। प्रयोगशालाओं की बात करें और अनुसंधान केंद्र, तो यहाँ कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र रांची में देखने को मिलेगा। इंडियन लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट नामकोम रांची में है, 1925 में इसकी स्थापना की गई। Central mining research station Dhanbad में मिलेगा देखने को, 1948 में इसकी स्थापना की गई। Central fuel research institute Jadugora, इसकी स्थापना 1947 में की गई। कब? 1947 में। फिर आपका नेशनल मेटल मेटलर्जिकल लेबोरेटरी जमशेदपुर में देखने को मिलेगा। Research and development centre for iron and steel ये आपका रांची में देखने को मिलेगा आपका। पुस्तकालयों की बात करें हम तो रा, राज्य पुस्तकालय रांची में इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में। राज्य पुस्तकालय चाईबासा इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन। राज्य पुस्तकालय धनबाद में उन्नीस सौ छप्पन में। राज्य पुस्तकालय दुमका इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई, उन्नीस सौ बावन में। आगे चलते हैं हम लोग।
प्रमंडलीय पुस्तकालय ये आपका हजारीबाग में देखने को मिलेगा, 1922 में इसकी स्थापना की गई। फिर आपकी संग्रहालय, रांची संग्रहालय रांची में 1972 में स्थापना हुई, जहां जनजातीय जीवन की अनेक वस्तुएं एवं शासकों के समय के अवशेष सुरक्षित देखने को मिलेंगे। सार्वजनिक प्रबंध राज्य शासन के अधीन उद्योग, Jharkhand mica syndicate limited Hazaribagh, Jharkhand state super phosphate faculty limited Dhanbad, Jharkhand air product limited Adityapur, Jharkhand hill area lift irrigation corporation ये आपका रांची में देखने को मिलेगा। झारखंड स्टेट बेकन फैक्ट्री आपको रांची में देखने को मिलेगी। Jharkhand state electric equipment factory ये रांची में देखने को मिलेगी। Jharkhand state high tension insulator factory ये आपकी रांची में देखने को मिलेगी। केंद्र सरकार के सार्वजनिक प्रबंधन प्रबंध के भारी उद्योगों की बात करें तो यहाँ आपको दिखेगा बोकारो इस्पात संयंत्र बोकारो में मिलेगा, 1968 में इसकी स्थापना की गई। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड घाटशिला में उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना की गई। High high tension insulator factory Ranchi में, Indian aluminium company Muri, mining and steel engineering corporation corporation limited Ranchi उन्नीस सौ पैंसठ में बना। हैवरी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड रांची में उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना की गई। Indian explosive limited company Gomia में है, 1955 में इसकी स्थापना की गई। Fertiliser corporation of India limited इस सेंदरी में उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई। Pyrites phosphate and chemicals limited Sendri में, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड धनबाद में देखने को मिलेगा आपका। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं राज्य राज्य औद्योगिक विकास निगम के नवीन औद्योगिक संस्थान। घड़ी का कारखाना ये रांची में देखने को मिलेगा, सीमेंट कारखाना पतरातू में देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं प्रमुख जनजातियां, उनके क्षेत्र देख लेते हैं, क्योंकि ये देखते हैं आप लोग कि ये जनजाति बहुल क्षेत्र पर है। यहाँ संथाल ये आपकी जनजाति है, संथाल परगना में देखने को मिलेगी। उरान उरान ये संथाल परगना और पलामू में देखने को मिलेगी। मुंडा रांची सिंहभूम में देखने को मिलेगी। हो पलामू संथाल परगना में देखने को मिलेगी। भूमिज रांची सिंहभूम में देखने को मिलेगी। खड़िया सिंहभूम में देखने को मिलेगी। सौरिया पहाड़िया राजमहल में देखने को मिलेगी। बिरहोर ये संथाल परगना में मिलेगी। असुर सिंहभूम में देखने को मिलेगी। खरवार खरवार आपको पलामू में देखने को मिलेगी। कोरबा पलामू में, गोंड सिंहभूम में, महली रांची में, बेदिया सिंहभूम में, चेरो पलामू में, चिक बड़ाइक रांची में, कोरा संथाल परगना में, परहिया पलामू में, किसान पलामू में, माल पहाड़िया संथाल परगना में, हिल खेचरा ये छोटा नागपुर, बंजारा संथाल परगना, बद बथोड़ी सिंहभूम, ब्रजिया गुमला, कुरमाली हजारीबाग, बिछिया संताल परगना में देखने को आपको मिलेगी। फिर आपकी समाचार पत्र और पत्रिकाएं झारखंड में जो निकलती हैं। प्रभात खबर ये दैनिक, प्रकाशन स्थल है इसका रांची और उन्नीस सौ चौरासी से निकल रहा है। रोजगार प्रभात खबर पाक्षिक ये आपका रांची से निकलता है। आज दैनिक है, ये रांची से निकलता है। रांची एक्सप्रेस ये रांची से निकलता है। जनमत ये डेली निकलता है धनबाद से उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अंठावन से निकल रहा है। आवाज़ ये भी दैनिक है, प्रकाशन स्थल धनबाद उन्नीस सौ सैंतालीस से निकल रहा है। घर बंधु ये सप्ताह में एक बार निकलता है। ये आपका लोहरदगा से निकलता है, अठारह सौ छियासी से निकल रहा है, यानी कि पुराने न्यूज़पेपर हैं। अब बात करते हैं प्रमुख नदियों की। यहाँ कौन कौन सी नदियाँ हैं। ये नदी का नाम हो गया, उद्गम स्थल हो गया। उत्तरी कोयल नदी ये रांची के पठार के मध्य से निकलती है। दक्षिणी कोयल नदी छोटा नागपुर के पठार से के मध्य से निकलती है। फल्गु नदी ये उत्तरी छोटा नागपुर पठार से निकलती है। सकरी नदी उत्तरी छोटा नागपुर पठार से निकलती है। पंचाय नदी उत्तरी छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र से निकलती है। दामोदर नदी दामो नदी दामोदर नदी आपकी छोटा नागपुर के पठारी भाग से निकलती है। स्वर्ण रेखा नदी छोटा नागपुर के पठारी भाग से निकलती है। बराकर नदी उत्तरी छोटा नागपुर की पहाड़ियों से निकलती है। अब हम लोग बात कर लेते हैं आप वनोत्पाद, वनों से मिलने वाले उत्पाद कौन कौन से हैं। साल छोटा नागपुर के पठारी भाग में महुआ, पलास, सेमल। छोटा नागपुर के पठारी भाग में कुसुम, ये हजारीबाग, पलामू, रांची, संथाल परगना, सिंहभूम से। अंजन छोटा नागपुर क्षेत्र, लाख हजारीबाग, रांची, पलामू, सिंहभूम, संथाल परगना से। तुर तूर ये झारखंड की पहाड़ियों से। इसके अतिरिक्त यहाँ वनों से शहद, बांस, आंवला, आम, जामुन, चिरौंजी, बैत, गोंद, तेंदुपत्ता आदि प्राप्त होते हैं।
समझ रहे हैं? यानी कि वन पर भी हमें, इसीलिए तो बोलता हूँ वन बचा कर रखना चाहिए। अभी मैं कल, कल ही परसों कहीं आर्टिकल पढ़ रहा था ये, पता है हमारे फेफड़े, एक तो हमारे अंदर एक पार्ट फेफड़ों का, एक दूसरा हमारे पेड़ हैं फेफड़े। आप ही सोचिए जब हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, जब कहाँ पेड़ लेते हैं उसे, और पेड़ ऑक्सीजन छोड़ते हैं, हम लेते हैं। आप सोचिए ये कड़ी टूट जाए या पेड़ पूरे ख़त्म हो जाए, तो ये आपका एक फेफड़ा, मतलब एक भाग फेफड़े का ख़त्म हो रहा है। हम लोग शायद ज़िंदा कुछ ही दिन तक रह पाएंगे। अगर ऑक्सीजन ख़त्म हो जाए तो शायद हम कुछ ही पल में ख़त्म हो सकते हैं। लेकिन हम समझते कहाँ हैं कि हमारा दूसरा फेफड़ा एक भाग यहाँ पड़ा हुआ है पेड़। चलिए समझ में आ जाएगा और कुछ वक्त बाद। मिट्टियाँ, लाल मिट्टी ये छोटा नागपुर के क्षेत्र में देखने को मिलेगी। अभ्रक मूल की लाल मिट्टी कोडरमा, झुमरी तलैया, मंडू, बड़का गांव में देखने को मिलेगी। रेतीली मिट्टी पूर्वी हजारीबाग, धनबाद में देखने को मिलेगी। काली मिट्टी राजमहल की पहाड़ियों के क्षेत्र में देखने को मिलेगी। लेटेराइट मिट्टी पश्चिमी रांची, दक्षिणी दक्षिण पलामू, संथाल परगना में, राजमहल में देखने को मिलेगी। सिंहभूम में ढाल भूमि देखने को मिलेगी। विषम जातीय मिट्टी ये सिंहभूम में क्षेत्र में देखने को मिलेगी आपको। फिर अब बात करते हैं हम लोग आकाशवाणी और दूरदर्शन केंद्र देखते हैं झारखंड के। झारखंड का प्रमुख आकाशवाणी केंद्र रांची में है। छठी पंचवर्षीय योजना में रांची में दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया है, जिसकी परिधि व्यापक है। जमशेदपुर धनबाद उन्नीस सौ चौरासी में तथा हजारीबाग एवं डाल्टनगंज में लघु शक्ति वाले ट्रांसमीटर केंद्रों को स्थापित किया गया था। कब? उन्नीस सौ चौरासी की बात है। अन्य आकाशवाणी केंद्र आपके हजारीबाग में देखने को मिलेगा, डाल्टनगंज। अब बात करते हैं झारखंड के प्रमुख धार्मिक स्थलों के बारे में। यहाँ आपके मंदिरों की बात करें तो बैद्यनाथ धाम मंदिर देवघर में देखने को मिलेगा, भद्रकाली मंदिर चतरा में, जगन्नाथ मंदिर रांची में, पहाड़ी मंदिर मंदिर ये भी रांची में देखने को मिलेगा। गुरुद्वारा की बात करें हम तो मेन रोड गुरुद्वारा ये रांची में देखने को मिलेगा। हजारीबाग गुरुद्वारा हजारीबाग में देखने को मिलेगा। गिरजाघर गिरजाघर बैप्टिस्ट ये आपका सी एन आई चर्च रांची में देखने को मिलेगा। सी एन आई चर्च चाईबासा में देखने को मिलेगा। गिरजाघर कैथोलिक ये आपका कैथोलिक आश्रम डाल्टनगंज में मिलेगा देखने को। सेंट पैट्रिक चर्च ये गुमला में देखने को मिलेगा। झारखंड के जलकुंडों में प्रमुख बात करें तो हजारीबाग, सूरजकुंड, पिंडार कुंड, दुआरी, काबा, बेलकपी और लोरगाथा है। संथाल परगना में बात करें तो सिंहपुर हो गया, झरी पानी हो गया, तंतलाई हो गया, तंतेश्वरी हो गया, बरमाइसा हो गया, रामपुर तथा नुनीबिला हो गया। हजारीबाग का सूरज कुंड सबसे अधिक गर्म जल का कुंड माना जाता है। अगर हम लोग यहाँ के प्रमुख बांधों की बात करें तो इससे भी आपके क्वेश्चंस बनते रहते हैं। ये बांध हो गया, जिस जिले में है उसका नाम हो गया, जिस नदी पर है स्थापना वर्ष और नदी यहाँ दी दी, विद्युत उत्पादन की क्षमता इनकी हो गई। तिलैया बांध ये आपका 350 मीटर लंबा है और 33 मीटर ऊंचा है। ये आपके कोडरमा जिला में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में की गई, बराकर नदी पर की गई थी। जल विद्युत गृह की दो इकाइयाँ चार मेगावाट की यहाँ लगी हुई हैं। दूसरा है आपका कोनार बांध, ये 3.5 किलोमीटर लंबा है और उनचास मीटर ऊंचा है। ये आपका हजारीबाग जिले में देखने को मिलेगा। 1955 में इसकी स्थापना की गई थी, कोनार नदी पर है। चालीस हज़ार किलोवाट क्षमता वाली भूमिगत जल विद्युत परियोजना है। मैथन परियो मैथन बांध ये आपका तैंतालीस सौ पचास तैंतालीस सौ संतावन मीटर लंबा है और छप्पन मीटर ऊंचा है। ये आपका धनबाद जिले में देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई, बराकर नदी पर स्थित है। बीस बीस मेगावाट की तीन इकाइयाँ देखने को मिलेंगी। फिर आपका पंच पंचेत बांध ये आपका झारखंड में मिलेगा। इसकी ऊंचाई, इसकी लंबा है 25 किलोमीटर और ऊंचाई है 45 मीटर ऊंचा। झारखंड के धनबाद एवं पश्चिम बंगाल की पुरुलिया जिलों की सीमा पर स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई। बराकर दामोदर के संगम पर ये निर्मित है आपका। चालीस चालीस मेगावाट की दो इकाइयाँ इस पर बनी हुई हैं। बाल पहाड़ी बांध ये गिरिडीह में है, बराकर नदी पर। बीस हज़ार किलोमीटर किलोवाट क्षमता की इसकी क्षमता है विद्युत गृह। कनाडा मयूराक्षी परियोजना दुमका में है। इसका 1955 में स्थापना की गई और मयूराक्षी नदी पर स्थित है। नलगारी बांध रामगढ़ कैंट हजारीबाग में स्थित है। उन्नीस सौ अड़सठ में देखने को मिलेगा नलकारी नदी पर। तेनुघाट बोकारो उन्नीस सौ तिहत्तर में दामोदर नदी पर स्थित है। गेतलसूद रांची में स्वर्ण नदी रेखा पर स्थित है। ठीक है, अब चलते हैं झारखंड में कुछ महत्वपूर्ण आंदोलन। आपने देखा है कि बहुत कुछ आंदोलन हुआ है यहाँ, तो सभी आंदोलन को हम लोग देख लेते हैं, जिससे अगर यहाँ से आपके क्वेश्चंस बनता है कोई तो आप आराम से कर पाएंगे। देश में अट्ठाईसवें राज्य झारखंड के गठन का इतिहास काफ़ी उतार चढ़ाव का रहा है। झारखंड आंदोलन का इतिहास बहुत पुराना है। सबसे पहले चलते हैं हम लोग तेरह सौ साठ से ईस्वी में।
एडी में। फिरोज साहिब का बिहार का अभियान झारखंड क्षेत्र तुर्कों द्वारा पदाक्रांत। फिर सत्रह सौ पैंसठ में मुगल बादशाह शाह आलम ने ईस्ट इंडिया को राजस्व संग्रह एजेंट बनाया। फिर आती है सत्रह सौ इकहत्तर की बात, झारखंड क्षेत्र ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन आया। फिर आता है आपका सत्रह सौ पचासी बाबा तिलका मांझी का आंदोलन यहाँ होता है। फिर सत्रह सौ संतानवे बूंदी में मुंडा विद्रोह, नेतृत्व करता थे इसके विष्णु मानकी। फिर अठारह सौ पलामू में चेरी विद्रोह होता है, इसके नेतृत्व करता थे भूम भूकन सिंह। फिर अठारह सौ तीस इकतीस में कोल विद्रोह होता है, इसके नेतृत्व करता थे बुद्ध भगत और संग्राम और सुरमा। फिर अठारह सौ इकतीस से तैंतीस की बात, भूमिज विद्रोह होता है, इसके नेतृत्व करता थे गंगा नारायण सिंह। अठारह सौ पैंतालीस में झारखंड क्षेत्र में क्रिश्चियनों का प्रवेश होता है, क्रिश्चियन का। अठारह सौ छप्पन संतावन की बात है कि सिपाही विद्रोह, नेतागढ़ थे इसके विश्वनाथ शाही, गणपत राय, शेख भिखारी आदि, शेख भिखारी आदि। उसके बाद अठारह सौ उनसठ की बात है, छोटा नागपुर प्रमंडल में खरीद बिक्री कानून लागू सरदार आंदोलन की शुरुआत हुई थी अठारह सौ उनसठ में। फिर अठारह सौ उनसठ के बाद हम लोग आगे चलते हैं और देखते हैं अठारह सौ साठ की बात। तामाड़ में मुंडा विद्रोह होता है, इसके नेतृत्वकर्ता रहते हैं दुखन मानकी मानकी। अठारह सौ उनहत्तर छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम लागू हुआ। अठारह सौ बहत्तर संथाल परगना बंदोबस्त नियम लागू हुआ। अठारह सौ अठहत्तर में छोटा नागपुर में सरदार आंदोलन भारतीय वन कानून लागू हुआ। अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ के बीच बिरसा आंदोलन में से ओरिजिनल सर्वे सेटलमेंट उन्नीस सौ एक बना। उन्नीस सौ तीन की बात है, छोटा नागपुर काश्तकारी संशोधन कानून लागू हुआ, जमीन के स्थानांतरण पर रोक लगी। उन्नीस सौ बारह की बात है, बंगाल से बिहार एवं उड़ीसा पृथक किए गए। उन्नीस सौ तेरह तेरह चौदह की बात है, ताना भगत आंदोलन होता है, इसके नेतृत्व करता रहते हैं जात्रा भगत, शिबू माया देविया। उन्नीस सौ तीस की बात है, नमक सत्याग्रह होता है, इसके नेतृत्व करता रहते हैं सहदेव महतो, मोहन महतो, गोकुल महतो, गणेश आदि। उन्नीस सौ छत्तीस की बात है, बिहार से उड़ीसा पृथक हुआ। उन्नीस सौ अड़तीस में आदिवासी आदिवासी महासभा होती है, इसके नेतृत्व करता रहते हैं जयपाल सिंह। उन्नीस सौ बयालीस की बात है, भारत छोड़ो आंदोलन होता है, इसके नेतृत्व करता रहते हैं चूनाराम महतो, गोविंदा महतो।
1938 में खंडसावा आंदोलन होता है, झारखंड आंदोलन। 1955 में आपका होता है पृथक झारखंड राज्य के गठन के लिए राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष प्रदर्शन। इसके नेतृत्वकर्ता जयपाल सिंह थे। उन्नीस सौ बहत्तर आता है, शिबू सोरेन के नेतृत्व में झारखंड मुक्ति मोर्चा गठित किया गया, झामुमो। उन्नीस सौ अठहत्तर में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने झारखंड आंदोलन का समर्थन किया। उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, झारखंड नेता शक्तिनाथ महतो की हत्या होती है। उन्नीस सौ पचासी की बात है, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने बिहार विधानसभा में चौदह स्थानों पर कब्जा किया। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी आता है, केंद्र सरकार ने झारखंड मसले की पर एक समिति गठित की। उन्नीस सौ बानवे में झारखंड मसले की समिति ने झारखंड general काउंसिल के गठन की संस्तुति की। ऑल झारखंड इंस्टीट्यूट यूनियन ने झारखंड बंद का आह्वान किया, जो व्यापक रूप से सफल रहा। फिर आपका उन्नीस सौ चौरानवे आता है, बिहार विधानसभा ने झारखंड क्षेत्रीय स्वशासी परिषद के गठन के संबंधी विधेयक पारित हुआ। उन्नीस सौ संतानवे में विधान बिहार विधानसभा में पृथक झारखंड राज्य संबंधी प्रस्ताव पारित हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे में बिहार विधानमंडल द्वारा बिहार पुनर्गठन विधेयक पर चर्चा तीन दिनों का विशेष सत्र आयोजित किया गया। और तब जाके 2000 में, सन 2000 में 15 नवंबर सन 2000 को झारखंड आपका अट्ठाईसवां राज्य बनता है। याद रखिए, कोई नया राज्य आजकल की बात अलग है, लेकिन पहले राज्य बनाने के लिए कई लंबे सफ़र रहते थे। समझ रहे हैं आप लोग। यहाँ पीछे आपके कुछ जलप्रपात हैं, इन्हें भी याद रख लीजिए, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपके बनते रहते हैं। ये आपके जलप्रपात हो गए कुंड, जिला और नदी। हुंडरू ये रांची जिले में है स्वर्ण रेखा नदी पर। दसम रांची में है कांची नदी पर। सदनी रांची में है शंख नदी पर। जोन्हा रांची में जोन्हा फिर बार राव रारू नदी पर। हिरनी पूर्वी सिंहभूम जिले में है। रज रजरप्पा हजारीबाग में देखने को। घाघरी पलामू में घाघरी नदी पर। गौतम घाघ ये पलामू नदी पर देखने को मिलेगा आपको। अब हम लोग बात कर लेते हैं झारखंड की नाट्य संस्थाएं और नाट्य संगठन यहाँ के, ठीक है, झारखंड के। गिरिडीह यहाँ आपको मिलेगा तेज तास नाट्य ग्रुप, त्रिमूर्ति रंगरालय, युवा रंगमंच। जमशेदपुर यहाँ आपको निहारिका, निशान ड्रामाटिक एसोसिएशन, अरब नाट्य संघ, मंच, आराधना, कल्पना, अनुपता कल्चरल सोसाइटी, रंग भारती, अभिनय यहाँ मिलेंगे। धनबाद की बात करें अगर धनबाद की तो यहाँ अंकुर। बोकारो की बात करें बोकारो कला केंद्र, छंदरोपा, एमच्योर आर्ट आर्टिस्ट एसोसिएशन मिलेगा। रांची की अगर बात करें तो आयाम, वसुंधरा आर्ट, रंग दर्पण, सार्थक, देशप्रिया, नाट्यांचल और हजारीबाग में आपको सम्राट। अगर संस्कृति की बात करें हम लोग यहाँ की तो महिलाओं द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत झूमर, डोमकच, अंगनई, डई डईड धारा, विवाह गीत, झंझा इन। आदिवासी नृत्यों की बात करें तो पाइका नृत्य, छल नृत्य, छल नृत्य देखने को मिलेगा आपको। उसके बाद यहाँ जदुई नृत्य, कर्मा नृत्य, नचनी नृत्य, नटुआ नृत्य, अग्नि नृत्य, चौकारा, संथाल, जामदा, घटवारी, माथा, सोहराव, चौकरा, लोरी, सायरो आदि। संगीत वाद्य यंत्र की बात करें तो तत्वाद्य केंद्री, एकतारा या फिर गोपी चंद जंत, सारंगी, टुइला, भुआंग, आनंद लहरी आदि देखने को मिलेंगे। सुशिर वाद्य यंत्र की बात करें तो बांसुरी, आड़, वांसी, सनाई, मदन भेरी, सिंगा, शंख देखने को मिलेगा। अवनद्ध वाद्य यंत्र की बात करें तो मांदर, मादल, ढोल, डाक, घमसा, नगाड़ा, कारहा, तासा, जोड़ी नागरा, बिसम ढाकी, ढप, चांगू। अगर घन वाद्य यंत्र की बात करें तो यहाँ झाल, करताल, झांझ, थाला, मजी, मंदिरा, घंटा, घंट, काठी देखने को मिलेगा। अगर खेलकूद की बात करें, खेलकूद स्थल तो चाईबासा, चाईबासा स्टेडियम। जमशेदपुर में बात करें तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा Keenan stadium, J R D Tata sports complex, Mohan Ahuja indoor stadium. धन में धनबाद में आपका रेलवे स्टेडियम, डिग डिगवाडी स्टेडियम देखने को मिलेगा। बोकारो की अगर बात करें तो railway stadium, Mohan Kumar Mangalam stadium देखने को मिलेगा। हजारीबाग में आपका हजारी स्टेडियम देखने को मिलेगा। रांची में मेकम मैकन स्टेडियम, शताब्दी स्टेडियम, बिरसा मुंडा स्टेडियम देखने को मिलेगा। अगर हम लोग यहाँ के वन्यजीव अभ्यारण्यों की बात करें तो यहाँ आपको डालमा अभ्यारण्य देखने को मिलेगा पूर्वी सिंह भूमि पर। इसका क्षेत्रफल है एक सौ बानवे दशमलव बाईस वर्ग किलोमीटर। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में की गई थी। यहाँ के प्रमुख वन्यजीव इसमें पाए जाते हैं हाथी, हाथी, तेंदुआ, हिरण। फिर आपका हजारीबाग, हजारीबाग नेशनल पार्क, ये आपका हजारीबाग में देखने को मिलेगा।
इसकी स्थापना आपकी उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो एक सौ छियासी दशमलव पच्चीस वर्ग किलोमीटर है। अगर यहाँ के वन्य जीव की बात करें तो सांबर, नीलगाय, चीतल, जंगली बैल, तेंदुआ, हिरन, बाघ इसमें देखने को आपको मिलेंगे। फिर आपका पलामू अभ्यारण्य, ये आपका पलामू में देखने को मिलेगा। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो सात सौ चौरानवे दशमलव तीन वर्ग किलोमीटर है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी। प्रमुख वन्यजीव यहाँ हाथी, गौर, चीतल, सांबर, नीलगाय देखने को मिलेगी आपको। फिर अपना अगला है आपका बेतला राष्ट्रीय उद्यान, ये पलामू में देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल है दो सौ इकतीस दशमलव सड़सठ वर्ग किलोमीटर और स्थापना हुई उन्नीस सौ छियासी में। वन्य प्रमुख वन्यजीव हाथी, गौर, चीतल, सांबर, नीलगाय, बाघ। महुआ डांड भेड़िया शरणस्थली, ये महुआ डांड में मिलेगी पलामू में। इसका क्षेत्रफल तिरसठ दशमलव पच्चीस वर्ग किलोमीटर है। स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई। भेड़िया, हिरन, वाइल्ड बोअर्स यहाँ देखने को मिलेंगे आपको। फिर आपका तोप, तोप चांची अभ्यारण्य, ये आपका धनबाद में देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल है आठ दशमलव पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। सांबर, चीतल, तेंदुआ, भेड़िया, हिरन देखने को मिलेंगे। लावालौंग वन्य प्राणी शरणार्थी शरणस्थली चतरा में है। इसका क्षेत्रफल है दो दशमलव जीरो सात वर्ग किलोमीटर। वन्यजीव यहाँ के बाघ, तेंदुआ, सांबर, नीलगाय, हिरन देखने को मिलेगी। फिर आपका ईचागढ़ पक्षी विहार, ये आपका जमशेदपुर में देखने को मिलेगा। प्रत्येक प्रत्येक वर्ष लगभग दो सौ साइबेरियन पक्षी आते हैं आपके। कोडरमा वन्य प्राणी शरणस्थली, ये आपका हजारीबाग में देखने को मिलेगा। एक सौ सतहत्तर दशमलव पैंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। वन्य प्रमुख जीवों की बात करें तेंदुआ, साबर, हिरन देखने को मिलेगा। पार्श्वनाथ वन्य जीव शरणस्थली ये गिरिडीह में मिलेगी। बयासी सॉरी बयालीस दशमलव तैंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में है। यहाँ प्रमुख वन्य जीव मिलेंगे तेंदुआ, सांबर, हिरन, नीलगाय देखने को। अब बात करते हैं झारखंड के प्रमुख व्यक्तियों की। विशिष्ट व्यक्ति अल्बर्ट एक्का, ये परमवीर चक्र प्राप्त सैनिक हैं। बिरसा मुंडा ये स्वतंत्रता सेनानी थे। जतरा उरांव ये ताना भगत आंदोलन के नेता थे। भागीरथ मांझी एक खैरवार आंदोलन के नेतृत्व करता थे। सिद्धू और कानू ये संथाल विद्रोह का नेतृत्व करते थे। आपसे किस तरह से क्वेश्चंस बनेगा कि गंगा नारायण कौन थे, तो आप बता सकते हैं कि भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किया था इन्होंने। बुद्ध भगत कोल विद्रोह का नेतृत्व करता थे। बाबू राम नारायण सिंह ये स्वतंत्रता सेनानी व सामाजिक कार्यकर्ता चतरा के थे। डॉक्टर गब्बियल हेमरोम ये जड़ी बूटी विशेषज्ञ और थे गुमला के। डॉक्टर जयपाल सिंह ये हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी भी रहे, आदिवासी नेता भी रहे। सखाराम गणेश देवस्कर ये साहित्यकार और देवघर के थे साहित्यकार।
ललित मोहन राय चित्रकार थे, आदिवासी जीवन पर चिंतांग चिंतांकन करते थे दुमका के। हरियन ठाकुर ये चित्रकार थे, रांची के थे। कहाँ के थे? रांची के थे। उसके बाद बाबूलाल मरांडी ये प्रथम मुख्यमंत्री थे यहाँ के झारखंड के। बाबूलाल मरांडी ये प्रथम मुख्यमंत्री थे, याद रखिए। यशवंत सिन्हा ये पूर्व केंद्रीय वित्त और विदेश सचिव मंत्री रहे हैं। झारखंड के प्रमुख पर्व त्योहारों की बात करें अगर हम लोग मेले की, टुसु पर्व ये आपका सिंहभूम में देखने को मिलेगा। बाह्य पर्व जमशेदपुर में, सरहुल, वंदना, कर्मा, क्रिसमस, महावीर जयंती, बुद्ध जयंती, विजयदशमी, दीपावली, गोवर्धन, षष्ठी पर्व, ईद, मुहर्रम, ये सभी आपकी झारखंड में देखने को मिलेगी। अगर मेलों की बात करें हम लोग झारखंड के, तो आपको यहाँ मेले लगेंगे श्रावणी मेला देवघर में, इक्यासी महादेव मेला रांची में, सूरकुंड मेला हजारीबाग में, नरसिंह मेला हजारीबाग, बिसु मेला बोकारो, रामतीर्थ मेला चाईबासा, हिजला मेला दुमका, रामरेखा मेला सिमडेगा, गौशाला मेला चाईबासा, रामनवमी मेला हजारीबाग में, सरहुल मेला ये आपका रांची का है। ठीक है, अब अगर हम लोग झारखंड के राजमार्ग की बात करें, प्रमुख राजमार्ग, तो रांची राउरकेला राज्य उच्च पथ, रांची लोहरदगा जशपुर रायगढ़ राज्य उच्च मार्ग, रांची चाईबासा राज्य उच्च मार्ग, गया रांची उच्च मार्ग, रांची मोरी पुरुलिया राज्य उच्च मार्ग, डाल्टन राज्य का राज्य उच्च मार्ग, ये आपके प्रमुख राजमार्ग देखने को मिलेंगे। स्वतंत्रता संग्राम, जनजातीय आंदोलन, विद्रोह भी हुए हैं, उन्हें भी देख लीजिए। तमान विद्रोह ये वर्ष सत्रह सौ नवासी में हुआ और सत्रह सौ चौरानवे पंचानवे में हुआ। ये आपका छोटा नागपुर क्षेत्र में हुआ था। जमींदारों के शोषण के विरुद्ध ये आंदोलन हुआ था। हो विद्रोह ये अठारह सौ बीस इक्कीस में हुआ छोटा नागपुर के पठार में, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध था ये। फिर आपका कोल विद्रोह ये आपका अठारह सौ इकतीस तीस इकतीस में हुआ। ये आपका देखने को मिला है छोटा नागपुर में। इसके नेतृत्व करता रहे बुद्ध भगत सिंहराम सूरमा। मुंडा हो उरांव खेरवा जनजातियों द्वारा जमींदारों और डीकुओं के विरुद्ध ये विद्रोह था। भूमिज विद्रोह ये 1831 के 33 के बीच हुआ। ये हुआ था बीरभूम सिंहभूम में। इसके नेतृत्वकर्ता थे गंगा नारायण। लगान व्यवस्था के विरुद्ध ये आंदोलन हुआ था। फिर आपने सुना होगा संथाल विद्रोह, ये वर्ष आपका अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ संथाल परगना में। इसके नेतृत्वकर्ता थे सिद्धू और कानू कान्हू। ठीक है, विशेष ब्रिटिश शोषक राजनीति राजस्व नीति के खिलाफ हुआ था। महाजन साहूकार ऋण नीति आदि के विरुद्ध था।
खैरवार विद्रोह ये आपका अठारह सौ चौहत्तर में हुआ संथाल परगना में। इसके नेतृत्वकर्ता थे भागीरथ मांझी और विशेष तथ्य इसके बारे में है, संथाल विद्रोह की असफलता की प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था। मुंडा विद्रोह ये आपका 1820 से 32 के बीच हुआ है, ये छोटा नागपुर के पठार में हुआ था। ब्रिटिश शोषक नीति साहूकार महाजन आदि के विरोध हुआ था। ताना भगत विद्रोह ये आपका अठारह सौ उन्नीस सॉरी उन्नीस सौ तेरह चौदह में हुआ छोटा नागपुर में। इसके नेतृत्वकर्ता रहे जत्रा भगत, शिबू, माया देविया। धार्मिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक आंदोलन गांधीवादी प्रभाव था। बिरसा विद्रोह ये आपका अठारह सौ नब्बे का निन्यानवे में हुआ, निन्यानवे के बीच अठारह सौ नब्बे निन्यानवे के। इसके नेतृत्वकर्ता रहे बिरसा मुंडा साहब। कौन से? बिरसा मुंडा साहब। अब कुछ आपके पर्यटन स्थल हैं यहाँ के झारखंड के, इन्हें भी देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट बनते रहते हैं। ये पर्यटन स्थल का नाम हो गया दर्शनीय स्थल। बेतला राष्ट्रीय पार्क पलामू में ये राष्ट्रीय पार्क है। नेतरहाट ये पहाड़ियों के मलिका, सूर्योदय और सूर्यास्त का दृश्य मनमोहक एक आवासीय विद्यालय है। हजारीबाग यहाँ राष्ट्रीय पार्क भी मिलेगा, केंद्रीय वर्षा सिद्ध उपजाऊ भूमि, धान अनुसंधान केंद्र मिलेगा, पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज भी यहाँ आपको देखने को मिलेगा। पारसनाथ गिरिडीह जैन तीर्थ स्थल है, सम्मेद शिखर यहाँ देखने को मिलेगा। Jamshedpur Jubilee Park, Tata iron and steel company. Dhanbad में औद्योगिक एवं शोध केंद्र, Indian school of mines, mining research institute, Sendri का उर्वरक कारखाना, तोप चांची झील यहाँ देखने को मिलेगी। पलामू यहाँ आपको चेरों राजाओं की राजधानी मिलेगी और गर्म जल स्रोत मिलेगा, जंगल में स्थित मेदिनी राय का किला मिलेगा। सेंद्री या उर्वरक कारखाना लगा है। रज रप्पा हजारीबाग में रजरप्पा जलप्रपात एवं जलधाराएं यहाँ देखने को मिलेंगी। दुमका वासुकीनाथ धाम और मसान जोर बांध देखने को मिलेगा। तिलैया तिलैया बांध है यहाँ। कोनार कोनार बांध देखने को मिलेगा। बेथन धनबाद में मैथान बांध है और मैथान में देवी काली का मंदिर भी है। पंचेत धनबाद में पंचेत बांध मिलेगा। बोकारो बोकारो बांध यहाँ देखने को मिलेगा। वैद्यनाथ धाम क्या है? वैद्यनाथ धाम देवघर, यहाँ आपको बारह ज्योतिर्लिंगों में नवलखा मंदिर, राम लक्ष्मण मंदिर, काली, दुर्गा, सरस्वती आदि के मंदिर देखने को मिलेंगे। दुमका वासुकीनाथ धाम, मसान जोर बांध, गोड्डा यहाँ फरक्का बांध देखने को मिलेगा। रांची बिरसा जैविक उद्यान, गौतम धारा, हिरनी, दसम जलप्रपात, गेतलसूद डैम, रांची झील, रांची पहाड़ी पर स्थित सती मंदिर, मोराबादी पहाड़ी पर स्थित रविन्द्रनाथ टैगोर का विश्राम गृह भी देखने को मिलेगा आपको।
तो ये कहानी थी आपके झारखंड की, ठीक है। याद रखिए, आप इसलिए बता देता हूँ कि ये आप अगर झारखंड के नहीं हैं तो आपके लिए इतना पढ़ना काफ़ी होगा, क्योंकि आप नहीं पढ़ सकते हैं किसी भी राज्य के बारे में ज़्यादा। अगर आप वहाँ के हैं तो आप तो स्पेशल पढ़ते ही भी होंगे वहाँ, और आपको ज़्यादा जानकारी हुई। तो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे, ये नहीं कह सकता हूँ कि पूरा झारखंड कवर हो गया, क्योंकि आप, मैंने आपका मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान पूरा कवर किया हुआ है। आप देखिए कितना भारी होता है। तो ये एक निष्कर्ष कह लीजिए, उसी को बताया गया है, ठीक है इसमें।